केदारनात में महादेव और आदिशक्ती का अर्दनारिश्वर अपतार है जो ये दर्शारता है कि पुरुश और प्रकर्ती एक ही तत्व है मतलब अद्वैत है और इसी को शरीमत भगबत गीता में छेत्र और छेत्रग्य कहा गया है अब ध्यान से देखो तो समय के साथ सब कुछ बदल जाता है लेकिन फिर भी कुछ है जो नहीं बदला अब जो नहीं बदला वो या तो प्रकर्ती का आधार परंब्रम है और या फिर हमारे शरीर का आधार आत्मा है लेकिन हम ये जानते हैं कि ये जो शरीर है वो इस प्रकर् तो इसलिए उसको अद्वेत कहा जाता है और कहा जाता है कि अहम ब्रह्मासमी तो वेद के चार महावाग्चे यही तो बता रहे हैं